असलाम अलेकुम दियर स्टूडेंट्स यह टॉपिक जो आज हम शुरू करने लगे है इसका तालुक अकाउंट से है अकाउंट्स इसका मतलब है खाते और खाते में हम लोग क्या लिखा करते थे इसमें हम सारा हिसाब किताब जो हम अपने बिजनिस के साथ मुनसलिक करते हैं वो सारा हम इन खातों में लिखा करते थे और जब भी हम अकाउंट्स या खातों की बात करते हैं तो हमारे जहन में बड़ी बड़ी खाते वाली किताबें और मुनची आते हैं और ये सही भी है क्योंकि acoins maintain करना एक specialized काम है और मुझी इन काम के लिए specialized हुआ करते थे इन खातों को maintain करना ये accounts को maintain करना क्यों जरूरी है इस लिए जरूरी है ताकि हर बंदा ये जान सके जो भी बिजनिस कर रहा हो जो छोटा दुकानदार हो या बड़ा इंडस्ट्री लिस्ट हो उसे ये पता होना चाहिए कि उसके पास इस पूरे बिजनिस से कितनी आमदन हो रही है और कितना खर्चा हो रहा है और खर्चे भी किस-किस मद में हो रहे हैं और आपंदन भी किस-किस मद से हो रही है और उसकी कौन सी प्राड़क्ट बहुत जादा मकबूल है और बहुत अच्छा मुनाफ़ा कमा रही है ये सब जानने के लिए हमें ये खाते मेंटेन करना पड़ते हैं इन खातों को मेंटेन करने का पराना तरीखा तो किताबों में लिखना था लेकिन अब ये सहूलत हमें मुएसर आ गई है कि हम ये सारा काम कंप्यूटरों से लेते हैं और इस वक्त दुनिया के तमाम अकाउंटिंग सिस्टम्स पुराने तरीखेकार को नए तरीखेकार में इस तरह से बतद्रीज बदल रहे हैं कि हमारे सारे खाते आटोमेटिड होते चले जा रहे हैं चोटा दुकानदार हो वो भी अपने खाते मेंटेन करता है और बड़े इंडिस्टिलिस्ट भी यही खाते मेंटेन करते हैं reason क्या है? reason यह है कि आपको रोजाना का अपनी जितनी भी चीज़े आपने बेची और जितनी भी चीज़े आपने खरीदी इन सब का ताइयन करना पड़ता है और इसी से आपका कारोबार चलता है अच्छा ये काम सिर्फ और सिर्फ इंडिस्ट्रियल या खरीदो फरोग के लिए या इस तरह की कमपनियों के लिए नहीं है जो कि सिर्फ और सिर्फ एकनॉमिक्स में या पैसे कमाने की दौड में है ये तमाम चरिटिबल ऑगनाईजिशन्स हो ये कोई भी कमपनी हो उन सब को अकाउंट्स मेंटेन करना जरूरी है अच्छा इसकी रीजन क्या है ताके लोगों को बता सकें कि जितने पैसे जितनी आमदन हमारी पे हुई है वो हमने सही तोर पे खर्च की भी है या नहीं तमाम कमपनिया इन अकाउंट्स को मेंटेन करती है और अब ये अकाउंट्स लोगों से आडिट कराके उन लोगों को शराकदारों को या शेरोल्डर्स को दिखाये जाते हैं ताके उन्हें पता चल सके कि कमपनिय एकनॉमिकली और फाइनचली किस डारेक्शन में जा रही है जब से कम्प्यूटर की आमद हुई है ये सिलसला और आसान हो गया दुनिया में इस वक्त बहुत सारे बड़े बड़े नाम अकाउंटिंग सिस्टम्स बना रहे हैं लेकिन सबसे ज़ादा इस्तेमाल होने वाले सिस्टम्स वो हैं जो स्मॉल या मीडियम इंटर्प्राइज़ को फोकस करते हैं स्मॉल और मीडियम इंटर्प्राइज़ में कौन सी कमपनिय आती हैं इसमें वो तमाम दुकानदार चोटी एंटरप्राइज़ और इस तरह की चोटी कंपनी आती हैं जो डे टू डे अपना अकाउंट मेंटेन और देखना चाहती हैं ये कस्टमर के साथ भी काम कर रहे होते हैं और इनके सप्लायर और वेंडर के भी रिकॉर्ड रखना चाहते हैं इस तरह के कॉम्प्रिहंसिफ अकाउंटिंग सिस्टम बहुत सारे दुनिया में राइज हैं लेकिन जो सबसे मशूर आजकल और सबसे आसान इस्तमाल के लिए चल रहा है उसमें सबसे उपर जो नाम आता है वो आता है कुईक बुक्स का इन्टुइट का बनावाई ये कुईक बुक्स सिस्टम इस वक्त पूरी दुनिया में राइज है पाकिस्तान में भी इसके बहुत जादा यूजर है और इस वक्त सबसे अच्छी बात इसकी ये है कि ये बहुत सस्ता और कॉम्प्रिहंसिफ सिस्टम है जो तमाम लोगों की इस्तिमाल करना सीखें तमाम सिस्टम जो के कंप्यूटर में मौजूद हैं वो उसी तरह चलते हैं जिस तरह कंप्यूटर पर और कोई सिस्टम चलता हो तो आई हम देखते हैं कि कुईक बुक्स इस्तिमाल करते हुए हमें क्या-क्या चीज़े करनी पड़ेंगी और से समझ सबसे पहली चीज QuickBooks या तो आपके कंप्यूटर पर मौजूद हो या आपने इसको एक महीने के लिए इसकी फ्री डेमो वर्जन ले लिया हो जब भी आप QuickBooks इस्तमाल करेंगे तो आपके डेस्टॉप के ओपर QuickBooks का लोगो नज़र आएगा हम जो QuickBooks इस्तमाल करने लगे हैं वो कहलाता है QuickBooks Pro 2016 और मैं सिर्फ आपको इसका एक पहला स्क्रीन शॉट दिखाऊंगा कि जब आप इंस्टॉल करके इसे चलाएंगे तो आपको क्या चीज नज़र आएगी नेक्स्ट एपिसोड में हम देखेंगे कि इसको हम किस तरह से लाउंच और इस्तमाल करते हैं